आज मैं आपके समख्च एक ऐसी चीज जोतिस के संबंद में रख रहा हूँ जो आप स्वेल्ण अपने घ्यान के आधार पर या जो मैं कहने जा रहा हूँ उसको सुनकर के अपने दिमाग में रखें आप आप अपनी रासी का सुभाव स्वेल्ण ही समझें या दूसरे की रासी का सुभाव आप जब समझ में आ जाएंगे तो आप जो है उसके व्योहार का जो प्रिक्रिया है वो रासी का सुभाव के अंसार अपने आप समझ करके व ब्योहार करते हैं तो अब हम लोग तो जो सी हैं तो इसलिए हमको ग्यान है कि यह रासी का सुभाव यह है इसका सुभाव देकिन आप सेम इसका ग्यान कर लें कि सामने वाले की यह रासी है और आपकी रासी यह है तो आपकी रासी से सामने वाले का सुभाव स्वरूप क्या ह तो जिसमें आपका वियोहार बहुत समय तक चलता रहे कभी कभी क्या है कि वियोहार ठोड़े समय चलता है और बिगड़ जाता है क्योंकि हम उसका सुभाव belongsरूप को नहीं समझ पाए है स्वरूप तो हम देख रहा हैं लेकिन अंदर के सुभाव को नहीं समझ पा रहा है आज से मैं वो ग्यान देने जा रहा हूँ आपको कि आप उसकी रासी को समझ करके आप उससे ब्योहार उस धंग से कर सकते हैं देखिए मेश रासी से रासियां प्रारंग होती है और सूर्य आजी जो नोग रहे हैं वो नोग रहे भी जो है तो सूर्य चंद्रमंगर गुदूरू सुक्रसनी राहू केतुसनी ये सब नोग रहे हैं तो इस क्रम से मेश रासी मेश रासी रासियों की स्रिंख रा में एक नम्मर की रासी है अब ये रासी का प्रेदे सुभाव समझें कि मेश, मेश याने मेंधा जो भेडों के आगे आगे चलता है जो ऐसे सीन वाला और वो आगे चलता है पीछे सारी भेड चती है तो एक कहावत है न भेड चाल चल रहा है तो वो मेंधा आगे आगे चलता है भेड उसके पीछे चलती है उसी प्रकार के मेश रासी विक्ती हर काम में आगे आगे चलने वाला होता है और हमेशा कभी पीछे बीच में नहीं चलने वाला है मेश रासी होगा तो जल समू में जब चलेगा तो आगे आगे चलेगा क्योंकि मेश यानि मेंडा मेंडे का सुभा होता है मेंडे का एक सुभा होते हुआ दूसरा मेंडे का सुभा हुआ कि मेंडा कभी किसी से डरता नहीं है निर्भीक होता है याने भय नहीं हो उतका किसी प्रकार का निडर और साइसी होता है सामने से अगर सेर भी आ जाए तो भी उससे मुकाबला करने की छमता लगता है वो अपना उसकी ये खोपड़ी बड़ी मजबूत होती खोपड़ी से ढड़ता है उसका सबसे बड़ा हतियार खोपड़ी होता है इसलिए मेशरासी व्यक्ति की खोपड़ी मजबूत हो खोपड़ी से ही काम करता है याने दिमाग से काम करने बादा होता है अच्छा मेंडा अडियल होता है जहां अड़ जाए उहां पर अड़ा रहता है मेश रासी वाक्ती भी यहंसे अडियल होते है सबसे आगे चलना अडियल होना इसके सुभाव में होता है ये कुछ सुभाव तो मेंडे का आगे है मेश रासी वाले को दूसरा रासी भी प्रथम है मेश रासी तो वो आगे तो रहेगी भाई तो मेस रासी भी आगे की रासी इसलिए आगे रहेगी अब रासी का जो स्वामी होता है वो मंगल होता है कुछ सुभाव इसका मंगल के समान हो जाता है मंगल का क्या सुभाव है मंगल ग्रहों की जो मंत्री मंडल है उसमें सेना पती होता है मंगल का सुभाव पूरा समय दोगा, मंगल सेना पती है, जैसे अपनी सेना में जो सेना पती होता है, तो उसी प्रकार का प्रधान होता है सेना में वो, तो पूरे मंत्री मंदल में, ग्रहों के मंत्री मंदल में उसी का ही प्रभाव, अब जो सेना पती होगा, वो सक्ति साधी निश्चित होगा, सक्ति साली होता है वो, और सक्ति जो है मंगल के द्वारा जिस व्यक्ति के अंदर मंगल जितना बदवान होगा उसके अंदर सारे रित सक्ति भी उतनी ही होती है, इसलिए मंगल का रुधिर याने खून और खून अच्छा रहता तभी सकती आते हैं इसलिए खून का याने रक्त का कारक है और रक्त से ही सकती आती है तो यह उसके अंदर आ गया दूसरा मंगल का जो है सेना पती का क्या सुभा होता है सब को अपने नियंतर्ण में रखना पूरी सेना को जैसे वो अपने नियंतर्ण में रखता है तो मंगर जिसका मजबूत होता है वो अपने अधिकार में सब को रखता है जाए वो अनुसासन के अधिकार में हो ये प्रेम के द्वारा अनुसासन करे लेकिन वो एक उसके अंदर हीन भावनाय नहीं रहती है कि वो सेनापती है, सेनापती में हीन भावना हुई नहीं सकती है सेनापती में अगर हीन भावना हुई तो काई का सेनापती तो एक सुभाव ये हो गया सेना पती हमेशा उसमें क्रोध रहता है उगरता रहती है अगर उगरता ना हो क्रोध ना हो तो वो लड़ाई लड़ने की छमता ही नहीं रहती है और जगड़ा करने में प्रमीन होता है युद्ध का कारक होता है युद्ध का तो उससे कोई पंगा ना ले क्योंकि वो सेना प जर रासी है वो चर इस्थिर दुई सुभाव याने चर मेस रासी ब्रसव मिथुन हो गई और मिथुन हो गई दुई सुभाव चर याने चलायमान यह चल रासी होती है मेश रासी वो चल याने चलाय मान याने कभी वो इस्थर नहीं बैठ रहता विक्ति हमेशा चलाय मान रहता है चंचल प्रिकिंटी का होता है मानसिक रूप से सारी री रूप से वो चंचल होता है चल रासी होने के कान चल रहेगा दूसरा अगनी प्रस्वी बायू जन ये अगनी तत्व की रासी है अगनी प्रस्वी बायू जन मेश रासी अगनी और ब्रसव रासी प्रस्वी अगनी प्रस्वी और मित्वन रासी बायू और करक रासी जन तो ये क्या है तत्व कुंसा है मेश्रासी का अगनी तत्व है तो अगनी का मत्बब है ज्वलन सीर होती है अगनी जहां जेती है खूंखा होती है जला जेती है किसी व्यक्ति को सबसे जादा अगन भाय लगता है अगनी किसी की सगी नहीं होती है आप उसमें हाट डालोगे तो जलेगा तो इसी प्रकार से इस व्यक्ति से स्वेम पंगा नहीं लेता है लेकिन अगर उससे पंगा लिया तो निच्चे थै कि उसमें आवेश जल्दी आ जाता है क्रोध उसमें जल्दी आता है अगरी जैसे जुलंसीर होती है और उसमें प्रोध जल्दी आ जाता है तो मेस रासी वाले को गुस्ता अधिक आता है जल्दी आ जाता है लेकिन छणिक रहता है ज़्यादा समें टिकाओ नहीं रहता क्योंकि मेस रासी है ना पहली रासी है तो छणिक रहेगा, एक तो ये सुभा हो गया उसका, और जो सेनापती मंगर है वो उदार्चित होता है, क्योंकि सेनापती में अगर उदारता ना रहे, क्योंकि जिसमें सक्ती होती है वो ही उदार होता है. अच्छा, इस रासी पर जो सूरी है वो उच्च रासी का हो जाता है, मेश रासी पर जब सूरी होता है, तो उच्च का कहराता है. शरीर के अंदर, जो मेश रासी यहां से प्रारंब होती है सिर से, तो मेश, ब्रैक, मिथुन, कर्क, सिंग, कन्या, तुला, ब्रिश्चिक, धनू, मकर, कुम्ब और मीन, शरीर के अंदर, सिरो भाग जो होता है, वो मेश रासी का होता है, जब कभी मेश रासी का स्वामी, तो मंगल हो गया, और सूरी मेश रासी में उच्च का होता है, सूरी भी ग्रहों का राजा है, और ग्रहों का राजा, तो एक नम्मर का होता है, सेना पती मंगल है राजा जो है तो सूरी है तो मेश राशी में ही उच्च का क्यों हुआ मेश राशी उर्जा की प्रतीक है सरीर के अंदर जो उर्जा सकती होती है वो सिर को उपर होती है सिर के उपर उर्जा सकती होती है इसलिए ये सूरी है एक तो उर्जा का कारग सूरी और मेस राची पे अगर बैठ जाए तो एक तो गरम है ये भी और उर्जा सक्ति उसके अंदर जाजा रहेगी और शौण की राजा में अथ्वामी है में उन दोनों में सेनापती में हीन भावनाय नहीं आ सकती उसमें रजोगोणी प्रुत्ती होगी वो एकदम जैसो तेजस्वता ऊणजा सकती उसका माथा भी धमता हुए रहेगा निर्भीक का आँक हैं फिरकों तरीतनाई फिरकों निर्भीक हो करके देखने वाला होगा एकदम तेज तर्राट रहेगा और ऐसे व्यक्ति को देख करके व्यक्ति प्रभावित हो जाता है डरता नहीं है वो प्रभावित हो जाता है और सामने वाले की सक्ति को पहचानने तो व्यक्ति एक व्यक्तित तो है और सामने वाला ये जो करेगा वो सही करेगा, कभी गलत नहीं करेगा, असत्त नहीं बोलेगा, क्योंकि असत्त तो कमजोर व्यक्ति बोलते हैं, जो भय रहता है जिनको बोलते हैं, जिसको भय नहीं है तो काई का सत्त्त बोदेगा, इसलिए मेश रासी व्यक्ति, अच्छा अब उसके अंदर मेश रात्यू चलाइमान है, तो चलाइमान है तो उसमें स्थिरता नहीं रहती, चलाइमान याने डोलता रहेगा हमेशा, और इसके अंदर सहाज सक्ति जिसके पंदर उधार होता, दूसरे का ध्यान जादा रखता है, याने ये जो मेश रासी वाले बेखती और उसमें मंगर उसका स्वामी है, सूरी अगर और बैठ जाए तो उसके अंदर स्वाभी मानी रहेगा, और एकदम व्यक्तित उसका बहुत, व्योहार में ये कुच्चकोटी का रहेगा, उसका प्रभाव जमता है, जो भी बात करेगा वो प्रभाव उत्पादक होगी, याने उसकी प्रभाव में कोई कमी नहीं रहेगी, बात का एक धनी रहेगा, दूसरा ये विश्वास पात्र भी होता है, क्योंकि इसमें वो छल कपट प्रपंच नहीं है, ये छल कपट प्रपंच चोरी करना, हीन भावनाय होना ये सब कमजोर की ताकत होती एक कमजोर व्यक्ति होता है उसका काम होता है तो इसमें जो है कोई किसी प्रकार की कमजोरी नहीं होती इसलिए एक तो सत्वक्ता होगा और निर्धीक होगा साइसी होगा दूसरों का कल्यान करने में आगे रहेगा, हमेशा चाय मान रहेगा, और कोई भी काई तत्पात्ता से करने वाला पैंडिंग में नहीं डालेगा, आपने कहा यहां किया और काम हो गया, फटा फट, और मनो योग से काम करने वाला होगा, एक तो मन उसका लगेगा, तो पूरा जब तक कारी नहीं होगा, बीच में नहीं छोड़ेगा, तो मनो योग से काम करने वाला होगा, इस प्रकार का मेश रासी का विक्ति होता है, ऐसा मैंने आपको आज, अच्छा दूसरा इसका खान पदात कैसा रहेगा, हमेशा मीठा ज़्यादा पसंद करेगा वो, मिटान भोजन भौत प्री रहेगा, और थोड़ा खाता है, लेकिन वालिटी बादा खाने वाला होगा, यानि थोड़ा खाएगा, लेकिन क्वालिटी बादा होना चाहिए, मन उसके अंदर ऐसे ने कुछ भी खा लिया, पेट बनने से काम नहीं, वो हमेशा क्वालिटी बादा, औ जब धर्मों रक्षती रक्षता हम धर्म की रक्षा करेंगे तो धर्म हमारी रक्षा करा है हम दूसरे की इज़त करेंगे तो हमारी की इज़त वो करेंगा तो अपना व्योहार अपने उपर ही रिद्वा करता है इस प्रकार से मेश रासी का आज को सुभाव और स्वरूप और प्रभाव आपको दर्सा आया इस प्रकार से आप इस बेवहर को समझ देंगे ग्यान प्रापकर एक एक रासी का मैं रोज बताऊंगा आप बड़े मनुयोग से समझ के इस वीडियो को आप समाल करके रखे और हमेशा सुनते जाए और विशेज जानकारी के लिए हमारी वेब साइट है उस वेब साइट को खोल करके देखें उसमें कई चीजें आपको मिल जाएंगे वेब साइट का नाम है जोतिस समाधान डाट को डाट इन ये खोल करके देखेंगे तो आपको कई चीजे देखने को लगे रासी भविश स्थापता है भी उसमें इस थाई रूप से मिलेगा इस प्रकार से मैं आसा करता हूँ आप संस्प्राइज करें और लाइक करें डाल बटन को दबाएं जिससे कि मैं आपको आज से अच्छी से अच्छी एक चीज मिल बताने जा रहा हूँ आप अपने सुभाव को स्वेहन समझें और दूसरे के सुभाव को समझके उससे बिवहर कर सकते हैं ऐसा कहकर के मैं आज का विराम देता हूँ